नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक उपाध्याय और आप देख रहे हैं अपना मन पसंदीदा चैनल Indiaabbolega। जौनपुर शहर के प्रतिष्ठित डॉक्टर डा.कमर अब्बास पर एक सौ छप्पन तीन के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। इस मामले में उन्होंने सिपाह स्थित अपने आवास पर पत्रकारों से बातचीत की। बातचीत में उन्होंने बताया कि उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा को आघात पहुंचाने के लिए कुछ लोगों ने उनके खिलाफ धारा एक सौ छप्पन तीन में मुकदमा दर्ज कराया है, जबकि इस मामले में कोर्ट के आदेश पर लाइन बाजार थाने की पुलिस ने उनके और चार अन्य रिश्तेदारों पर केस दर्ज किया है। उसमें पुलिस पहले ही FIR लगा चुकी है।
डॉक्टर साहब, जो आज समाचार पत्रों और तमाम वेबसाइट चला है, आपके ऊपर आरोप है, क्या है सच्चाई इसमें?
देखिए, इसमें सच्चाई कुछ भी नहीं है और ये बिल्कुल निराधार है। पहली बात तो यह है कि जो मुकदमा भी दायर हुआ है वो एक सौ छप्पन तीन में वो शमीम बनाम कौसर है और उसमें जो है पांचवें अभियुक्त के रूप में हमारा नाम उसमें लिखा गया है कि हम डॉक्टर थे, रसूखदार थे, इसलिए हमने बीएचयू से उनकी डेथ का नॉर्मल जो है वो डेथ सर्टिफिकेट बनवा दिया, जबकि मारने पीटने से उनकी डेथ हुई थी। लेकिन चूंकि प्रोमिनेंट नाम मेरा होने की वजह से और मेरी प्रतिष्ठा को जो है वो आघात पहुंचाने के लिए ऐसा किया गया है, जो कि पूरा जनपद चालीस साल से मेरी सेवाओं को जानता है, तो मुझे आघात पहुंचना नहीं है। मैं यहाँ जहाँ तक मुकदमे का सवाल है, आ, ये मसला जो है वो भाई भाई की प्रॉपर्टी का मसला है। मेरी ससुराल है सैदनपुर में, मैं उस घर का बड़ा दामाद हूँ। चार भाई ज़हूरुल हसन साहब के थे, उनकी मृत्यु के बाद उनकी जो संपूर्ण संपत्ति थी, चूँकि संपत्ति ज़्यादा है, शहर के करीब आ गई है, लोगों को लालच लग रहा है, तो उस संपत्ति में उनके चारों बेटों का नाम, तीनों बेटियों का नाम और पत्नी का नाम था। दो हज़ार तीन चार में फिर हम लोगों ने, बेटियों ने ये कहा कि हम लोगों को संपत्ति की कोई आवश्यकता नहीं है, तो इसलिए हम लोगों ने उस संपत्ति को माता जी के नाम कन्वर्ट कर दिया, सालिहा खातून जो हमारी सास थी। और उसके बाद जो है उनके एक लड़के युगोस्लाविया में पढ़ते थे, खुर्शीद अहसन जो अभी मौजूद हैं यहाँ, दूसरे लड़के स्पेन में रहते हैं, दो लड़के शमीम अहसन और जरगाम अहसन, जिनका पालन पोषण पूरा जनपद पूरा गांव जानता है कि हमारे द्वारा ही किया गया है, इसलिए कि हमारे जो फादर इन ला थे, खेती के अलावा और कोई उनके पास जीविकोपार्जन का रास्ता नहीं था, पूरा जनपद जानता है। लेकिन जब वो लोग बड़े हो गए तो उनकी नीयत ख़राब हुई और वो ये समझते थे कि हमारे ये दोनों भाई प्रॉपर्टी ना पाएँ। माता जी पर वो दबाव बनाने लगे कि आप दो लोगों के लिए वसीयतनामा लिख दीजिए।
मगर माताजी ने ऐसा नहीं किया, इसलिए कि तीसरे सबसे बड़े बेटे ये खुर्शीद एहसन, जिनको उन्होंने ज़्यादातर एप्लीकेशनों में पुत्र अज्ञात लिखा है, पुत्र अज्ञात लिखा है, हम आप लोगों को दिखा भी सकते हैं, पुत्र अज्ञात लिखा है। और इनको बहुत प्रताड़ित किया गया। कई बार लोगों ने बताया कि कचहरी में इनके ऊपर खुद व्यक्तिगत बीसों मुकदमे हैं। खुद जो जरगाम एहसन है, जो एडवोकेट है, उसने रेप तक का मुकदमा इनके ऊपर किया है। ये अलग इनके एक प्रकरण है। इतना इनको सिर्फ इसलिए परेशान किया गया कि ये किसी तरह यहाँ से छोड़ के भाग जाएं या इनकी हत्या कर दी जाए। एक स्पेन में है तो हम दो भाई बचेंगे, हम दो भाइयों को ही मिलेगा। उसके बाद माता जी जो है उनको जब चार लोगों के नाम वसीयतनामा किया उन्होंने, तो उनको प्रताड़ित करना शुरू किया। 2016 में माता जी यहाँ से करंजा अपनी मौसेरी बहन के यहाँ चली गईं, वहाँ रहने लगीं। ये भी साथ में रहते थे। यहाँ करीब होने के नाते वो लोग बार बार जाते थे, परेशान करते थे, इन्हें भी रास्ते में रोकते थे। हमसे संबंध टूट चुका था। मैं चूँकि एक सामाजिक आदमी हूँ, इसलिए मैं ये सोचता था कि अगर मैं इस मामले में हस्तक्षेप करूँगा तो कल लोग मुझसे यही कहेंगे कि आपके बच्चे थे, आपने पाला था, आपने जिलाया था, आपने ये क्या कर दिया। वरना सैदनपुर से तमाम लोग आते रहे, प्लाटर आते रहे, मुझसे कहते रहे कि डॉक्टर साहब आप ज़मीन बेच दीजिए, ऐसा नहीं कि नाम कटने के बाद फिर नाम चढ़ेगा। हमने कहा अरे हम ज़मीन बेचने नहीं जाएंगे। हमने अब तक कोई हस्तक्षेप आज तक नहीं किया था। इसमें इन्होंने 2016 में जो है वो माताजी वहाँ गई, फिर 2018 में अपने मैके में रहती थी रसूलपुर में, और बयासी साल उम्र थी, अस्थमा की भी वो पेशेंट थी, बीएचयू से उनका ट्रीटमेंट भी चलता था। एक दिन जो है वो फिसल के गिरी, चोट पैर में आई। फिर उनके बड़े बेटे ये खुर्शीद एहसन जो है वो इनको लेके बीएचयू गए, जहाँ बीएचयू में चार तारीख को जो है चार सात हाँ चार क्या तारीख बीएचयू में चार चार को एडमिट हुई वो, और पाँच तारीख को ये जो है स्ट्रेचर से उनका एक्सरे कराने के लिए लेके जा रहे थे कि वहीं बीएचयू में ही उसी स्ट्रेचर पर ही वो एक्सपायर कर गई।
चार को
बीएचयू का सर्टिफिकेट बना हुआ है कार्डियक अरेस्ट का, कार्डियक अरेस्ट से उनकी डेथ हुई है। मैं और उसके बाद आ, सारे साक्ष्य दिए गए। 2018 में भी इसकी जांच हो चुकी है। 2018 में भी पुलिस ने जो है पूरी रिपोर्ट लगाई है। ये लोग माँ के दफन में भी शरीक नहीं हुए थे, बल्कि माँ के दफन के समय इन्होंने एसपी को एप्लीकेशन दिया और उसके बाद जो है वहाँ पर जो मौलाना महफूजुल हसन साहब नमाज़ पढ़ाने जा रहे थे, उन्होंने रोकने की कोशिश की, लेकिन उनको वो अपने मैके में दफन हुई। उसके बाद इसकी जांच हुई 2018 में, पुलिस ने रिपोर्ट दिया हुआ है कि इसमें सिर्फ प्रॉपर्टी का झगड़ा है और कोई मामला है, ये चार बेटे हैं, वो सारी रिपोर्ट भी मौजूद है। तीन बार इस एप्लीकेशन पर जो है वो FIR लग चुकी है। अब उन्होंने एक सौ छप्पन तीन किया। एक सौ छप्पन तीन में भी जो पुलिस की रिपोर्ट है मैंने आपको सामने दिखाई है कि पुलिस ने लिखा है चार भाई हैं, तीन बहनें हैं, सिर्फ प्रॉपर्टी का डिस्ट्रीब्यूट का इनका जो है वो विवाद है, कोई अपहरण नहीं है, कोई वो नहीं है, कोई साक्ष्य नहीं है किसी तरह का। मगर उसके बाद भी अब न्यायालय ने एक सौ छप्पन तीन पर आदेश किया कि भाई इसको जो है मुकदमा दर्ज करके विवेचना की जाए। तो कल मुकदमा परसों उन्होंने दर्ज किया है, इसलिए कि जब न्यायालय का आदेश है, जैसे अब तक विवेचना हुई है वैसे पुनः विवेचना होगी। और वो सारे साक्ष्य जो है वो हमने आप लोगों के सामने प्रस्तुत किए हैं, आप लोगों ने सारे साक्ष्य देखे हैं। ये अपनी ज़िंदगी में भी माता जी की पाँच सात एप्लीकेशन है, एक सौ एक सौ छप्पन सी में है, बार एसोसिएशन में है, जबकि वो दूसरे साहब वकील होने के बाद भी अभी एप्लीकेशन में दे रहे हैं कि इन्होंने पूछा गया जबकि आपने कब अपनी माता के अपहरण की सूचना दी, तो बता रहे हैं कि दो हज़ार बीस में सूचना दी है। तो ये कुल मिला जुला के प्रॉपर्टी लेने के लिए एक फ्रॉड करना है और वो ये चाहते हैं कि ये भाई जो हैं ये अलग हो जाएं, या तो इनकी हत्या हो जाए, या यहाँ से किसी तरह से भाग जाएं। और जिन रिश्तेदारों ने मदद किया है उनका नाम उसमें सिर्फ इसलिए दिया गया है कि ये लोग आगे इन लोगों की किसी तरह की मदद ना करें। मैं प्रशासन से और आप तमाम लोगों से और तमाम जनपदवासियों से ये चाहता हूँ कि ये जो सही चीज़ है खुल के सामने आए। सही ज़रगाम अहसन जो वकील हैं वो दो चार छः वकीलों को लोग के वहाँ चले जाते हैं। मैं वकीलों से भी प्रार्थना करूँगा, शहर के लोगों से भी और संभ्रांत नागरिकों को भी, जिनको भी हकीकत जानना है वो आएँ, पेपर्स देखें, साक्ष्य देखें और जो सही बात है वो करें। और जिस तरह से आप लोग आए हैं, अच्छी बात है कि आप लोगों ने ये समझ करके कि डॉक्टर साहब एक प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं, हर जगह हमेशा सामाजिक कार्यों में खड़े रहते हैं। मैं आप लोगों का धन्यवाद करता हूं और हमें उम्मीद ये है कि आप लोग इसी तरह से ये जो उनके पुत्र हैं जिनके का कोई सहारा देने वाला नहीं है सिवाय ऊपर वाले की, इनकी मदद करते रहेंगे और प्रशासन भी जो सही है उन बातों को सामने लाएगा। और कोई प्रश्न?
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए।